हेलो दोस्तों, CENTUM ACADEMY यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है Art of Problem Solving में। तो आज हम लेके आए हैं JEE Main और JEE Advanced एस्पिरेंट्स के लिए एक और तोहफा। जी हाँ, आज है एक कॉम्प्लेक्स नंबर का सवाल। दोस्तों आइए देखते हैं सवाल में है क्या और उसको सॉल्व कैसे करना है। तो आइए पढ़ते हैं सवाल को। Let A B C be three points lying on the circle mod z equal to one. तो मॉड z equal to one हम सबको मालूम है एक सर्कल होता है जिसकी रेडियस होगी वन और सेंटर होगा ओरिजिन पे। जी हाँ, तो ये सर्कल कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा, ठीक है। तो इसमें तीन पॉइंट्स लाई कर रहे हैं दोस्तों, ए बी और सी। तो तीनों के तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं और यहाँ पे एक अल्फा दिया हुआ है lying between zero to pi by two such that a plus b cos alpha plus c sine alpha is equal to zero. और फिर हमें पूछा गया है tan square argument of a minus b by a minus c. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि ये जो इंफॉर्मेशन हमें दिए, दी गई है a plus b cos alpha plus c sine alpha equal to zero, इस इंफॉर्मेशन को कैसे इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो इस एक्सप्रेशन को लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहां पे मैं कह सकता हूं कि b cos alpha plus c sine alpha is equal to minus a. Okay, तो दोस्तों ध्यान में रहे कि दोनों के दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं। जी हाँ, बी और सी और ए कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो राइट हैंड साइड का जो एक्सप्रेशन है और लेफ्ट हैंड साइड का एक्सप्रेशन है, दोनों के दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर हैं। तो अगर ये दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल हैं तो उनका मॉडुलस भी इक्वल होगा दोस्तों। जी हाँ, उनका मॉडुलस भी इक्वल होगा। और इतना ही नहीं, the square of the modulus will also be equal, yes और नो। तो using the property that mod z square is z into z conjugate, let us try to simplify the left hand side of the expression. तो left hand side पे काम करते हैं, तो जो left side का expression है हम लिख सकते हैं उसको b cos alpha plus c sin alpha, मैं अमिताभ बच्चन की तरह क्यों साउंड कर रहा हूं, और conjugate of this, conjugate will be b conjugate cos alpha c conjugate sin alpha equal to mod a square. Mod a square दोस्तों वन होगा। क्यों वन होगा? क्योंकि ए बी सी सेटिस्फाई कर रहा है इस सर्कल इक्वेशन को। इसका मतलब क्या कि मॉड ए, मॉड बी और मॉड सी तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर के जो मॉडुलस होंगे, तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर के जो मॉडुलाई होंगे वो वन होंगे। ठीक है, चलिए आइए इसको एक्सपैंड करते हैं तबीयत से।
So b cos alpha into b conjugate cos alpha will be b b conjugate b b conjugate cos square alpha, ठीक है। हमें मिलेगा c c conjugate sin square alpha, right. फिर हमें मिलेगा b conjugate c cos alpha sin alpha, फिर हमें मिलेगा b c conjugate cos alpha sin alpha equal to
चलिए बहुत अच्छी बात है। अब बी बी कॉन्जुगेट हो जाएगा mod b square, C C conjugate होगा मॉड सी स्क्वायर, तो वो भी वन बन जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रॉपर्टी का मैं फिर से इस्तेमाल कर रहा हूं यहां पे। तो this will become This will become cos square alpha sin square alpha, and here I will end up getting B conjugate C plus BC conjugate sin alpha cos alpha equal to 1, right? तो दोस्तों हमें यह भी मालूम है कि sin square alpha और cos square alpha ये भी 1 ही होता है, तो ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन यहाँ 1 से कैंसिल हो जाएगा। तो बच के क्या निकलेगा? बच के निकलेगा हमारा B conjugate C B C conjugate into sine alpha cos alpha equal to zero. अब दोस्तों यहाँ दो पॉसिबिलिटी बन के आती है। एक पॉसिबिलिटी ये बन के आती है कि ये महाशय जीरो हो सकते हैं, और दूसरी पॉसिबिलिटी बन के आती है कि ये महाशय जीरो बन सकते हैं। बट क्योंकि, क्योंकि हमें दिया गया है कि हमारा अल्फा लाई करता है जीरो से पाई बाई टू के रेंज में, तो जीरो से पाई बाई टू के रेंज में exclusive zero exclusive pi by two, इसका मतलब ये तो जीरो नहीं हो सकता है। जी हाँ, ये जीरो नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या? इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि दोस्तों ये जीरो हो रहा है, करेक्ट। अगर ये जीरो हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि B conjugate C is negative B C conjugate, right. अब इसका मतलब क्या? इसका मतलब है B conjugate by C conjugate is minus B by C. दोस्तों यहां पे आप देख पा रहे होगे कि एक ऐसा सिचुएशन बन के आया है जहां पे किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का, किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का अगर कॉन्जुगेट उसके नेगेटिव के बराबर होता है तो दोस्तों इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि z is purely imaginary. जी हाँ, z purely imaginary होगा, क्योंकि प्योरली इमेजिनरी नंबर के केस में ही उनका कॉन्जुगेट उनके नेगेटिव के बराबर होता है। तो इसका ये कहने का मतलब है दोस्तों कि b by c is plus minus i, ठीक है। तो मतलब b is equal to plus minus C I. जी हाँ, तो यहां पे without any loss of generality क्या हम मान सकते हैं कि let b be is equal to C I. चलिए, अब ये इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है क्योंकि अब हमें बहुत आसानी से b और c के पोजीशंस को दिखाने में मदद मिलेगी। तो अगर हमारा, दोस्तों यहाँ ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है यहाँ पे। तो अगर हमारा c यहाँ पे है कॉम्प्लेक्स नंबर में, राइट, c यहाँ पे है, तो जो b की पोजीशन होगी वो एग्जैक्टली 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज पोजीशन पे होगी अगर आप b को सी आई मानते हैं तो, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है यहाँ पे, this is the concept of rotation in complex numbers. तो अगर मान लीजिए c is r e to the power i theta, i तो क्या होता है, i होता है one e to the power i pi by two. तो जब आप सी आई करते हो तो क्या होता है, सी आई में r e to the power i theta plus pi by two हो जाता है।
That means the argument of B is pi by two more than the argument of C, correct? तो pi by two anti clockwise direction पे होगा। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। तो मान लीजिए हमारा ए कहीं यहाँ है दोस्तों, तो ये जो एंगल होगा ये साफ तौर पे 45 डिग्रीज बन जाएगा, ये साफ तौर पे पाई बाय फोर बन जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि ये बेसिकली सर्कल की प्रॉपर्टी है। तो चलिए अब यहाँ पे अब यहाँ पे हम लोग एक छोटा सा काम करते हैं। यहाँ पे let us apply let us apply conic rotation theorem at A. तो ऐसा क्यों कर रहे हैं हम लोग? तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप इस एक्सप्रेशन को देखिएगा, तो अगर आपने इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा है तो आपको दिखेगा कि ये जो एक्सप्रेशन है A minus B by A minus C, ये कोनी रोटेशन थ्योरम के एक्सप्रेशन से मैच करता हुआ दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, तो अगर हम ए पर कोनी लगाते हैं तो देखिए क्या बन के आता है। तो आइए ए पे कोनी लगाते हैं। तो अगर हम ए पे कोनी लगाएंगे तो दोस्तों कोनी के लिए हम सबको मालूम है कि एक एंगल बन के आना चाहिए यहाँ पे। तो ये एंगल है हमारा पाई बाय फोर, तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर ए है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर बी है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर सी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, we take the difference of the complex numbers which are on the head of the arrow. So b minus a divided by c minus a, this is equal to mod b minus a mod c minus a e to the power i, और अगर आपने एंगल को एंटी क्लॉकवाइज लिया है so it will be pi by four. तो कहने का यह मतलब है दोस्तों, it implies that the argument of b minus a by c minus a is pi by four. या यूं कह सकते हैं कि argument of a minus b by a minus c is pi by four, correct. ये बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन है। अगर आपने यहाँ पे b equal to minus C I लिया होता तो आपको सेम एक्सप्रेशन मिलता माइनस पाई बाय फोर। हालांकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हमें यहाँ पे हमें यहाँ पे टैन स्क्वायर निकालना है। तो एंगल पाई बाय फोर हो या माइनस पाई बाय फोर हो, टैन स्क्वायर को तो वन ही देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर यूं ही निकल के आ गया है। तो हमारा आंसर होगा tan square plus minus pi by four, आप लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे one. So this is the answer to this question. आशा करता हूं इस क्वेश्चन के मदद से आपको कोनी रोटेशन थ्योरम, कैसे हम कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं और कैसे ज्योमेट्री की मदद से हम कॉम्प्लेक्स नंबर के सवालों को आसान कर सकते हैं, ये सीखने को मिला होगा। Thank you so much for watching. Be healthy, be safe.